खमरिया फैक्टरी में आज सोवे एक गंभीर हासा घटित हुआ फैक्टरी के F6 सेक्षन में रसियन मेसाइल के बॉल आउट करते समय उसमें बिलाश्ट हो गया अधिकारित रूप से प्राप्त जानकारी को इंसार इस घटना में 12 करमचारी घायल हो गया एक करमचारी लापता है जिसकी मरत्यों की समभणाएं व्यक्त की जा रही है इसके इलावा गंभीर रूप से घायल दो करमचारीों को महा कोसल होस्पिटल में उपचार के लिए भरती किया गया है दोनों की हालत अत्यंत गंभीर बनी हुई है और उन्हें एर लिफ्ट कर बॉम्बे या दिली उपचार के लिए भेज़े जाने पर विचार किया जा रहा है फैक्टरी के सीजियम एम हल्दकार ने घटना की जाच के निर्देश जारी कर दिये है उन्होंने कहा कि गायल करमचारियों के उपचार में किसी भी प्रकार की कोता ही नहीं बरती जाएगी उन्हें सच मूचित उपचार उपलप्त करवाया जाएगा इस घटना से फैक्टरी करमचारियों में दैसत का माहौल बयाप्त है इसके पूर भी 2017 में बड़ी घटना घटित हुई थी इसके पहले साल 2014-15 में भी एक बड़ी घटना घटित हुई थी बिलाश्ट की अक्सर ओफ के खमरिया फैक्टरी में घटना घटित होती रहती है छोटी मुटी घटनाओं में करमचारियों के गायल होने के समर्माचार प्राप्त होते रहते हैं करमचारियों को कहना है कि तक्निकी करमचारियों की कमी के कारण ऐसी घटनाएं घटित होती है अकोसल वेक्तियों से कार कराए जाने के कारण ही ऐसे हाल से घटित होते हैं अधिकरित रूप पर से ऐसी बात आ रही है कि जो करमचारी काम कर रहे थे उसमें से कुछ अकोसल करमचारी थे घटना की विश्तरत जानकारी के लिए सीजी हमने बताया कि जाच के बाद ही कुछ कह सकते हैं जबलपुर की आयोश निर्मान खमरिया के F6 अनुभाग में मंगलवार की सुबह पिचोरा बम को पॉल्ड आउट करते समय फायर हो गया जिस समय यह ब्लास्ट हुआ उस वक्त भवन में लगबग 12 से 13 लोग काम कर रहे थे सभी लोग घायल हो गए सभी घायलों को महा कौशल हॉस्पिटल भेज दिया गया जहां उपचार जारी है चिकितसकों ने बताया कि महा कौशल हॉस्पिटल रेफर किया गया है उनके नाम है शामलाल और रंदीर दोनों की हालत देहत गंबीर है जिन्हें कम चोट लगी है उनका भी उपचार किया जा रहा है वहीं मलबे में कई और करमचारियों के दबे होने की आशंका और राहत बचाफकार अभी चारी है ये बड़ी खबर आई है जबलपूर से जहां एक बड़ा ब्लास्ट हो गया है फैक्ट्री में भयानक विस्फोट की खबर है साथ ही खबर है तेरह लोगों के बुरी तरह घायल होने की इस मामले में दो के मौत हो जाने की भी खबर सामने आई है बतादे जबलपूर की खमरिया ओर्डिनेंस फ्रेक्टरी में भयानक विस्वोट हो गया जिसमें 13 लोग बुरी तरह घायल हुए हैं वहीं इस हाथसे में दो लोगों की मौत हो गई है झाज chi कि मौत हैर जो लोगों की मोद कि रव़। उन अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें